दे दीजे न हमें चरम सुक अगर तुम हमारी साली नहीं होती हम तुम्हें ऐसा सुक देते जो तुम्हें विदेशों में भी नहीं मिला होगा दोस्तो आजकल इंडिया में बहुत अच्छी अच्छी बैप सरीज लांच हो चुकी हैं जिन्हें देखने के बाद मूवी देखने का मन नहीं करता लेकिन कुछ बैप सरीज ऐसी हैं जिन्हें हम फिरी में देख पाते हैं और कुछ नहीं आज हम आपको उन बैप सरीज के बारे में बताएंगे जिने अभी तक बहुत से लोगों ने नहीं देखा होगा तो चलिए वीडियो शुरूगरते हैं और जानते हैं इन बैप स्रीज के बारे में नमबर वन उरन पटोला बैप स्रीज बेस्ट है कॉमेडी एंड ड्रामा एक्टिविटी के उपर बैप स्रीज की स्टोडी की अगर हम बात करें तो बैप स्रीज की स्टोडी सुरू होती है चार दोस्तों से जो की अपनी लाइफ अपने तरीके से जीना चाहती है लेकिन उनके लाइफ में बहुत सारी प्राब्लम्स भी आती है और उन प्राब्लम्स को किस तरह से हैंडिल करती हैं यही दिखाने की कोशिस की जाएगी इस कम्प्लेट बैप स्रिज में बैप स्रिज रिलिज की गई है अमेजॉन मीनी टीवी पर और इसे आई-मडीबी रेटिंग देती है टेन में 3.9 की बैप स्रिज के कॉंसेप्ट की अगर हम बात करें तो बैप स्रिज की कॉंसेप्ट सुरू होती है डाक्टर अडोडा से जो की एक गुप्त रोगी भी से सग्य है और उनके पास बहुत सारे पेसेंट भी आते हैं और उन पेसेंट का ओ किस तरह से इलाज करते हैं यही दिखाने की कोशिस की जाएगी इस कम्प्लेट बैप स्रिज में इवेन उनकी पर्सनल लाइप कैसी रहती है यह भी इस बैप बैप स्रिज रिलिज की गया सोनी ली उपर और इसे आई एम डीबी रेटिंग देती है टेन में से एट पॉइंट सेवन की नमबर तीन पर है सी सीजन टू बैप स्रिज बेश्ट है क्राइम थिलर एंड अक्शन अक्टिविटी के उपर बैप स्रिज की स्टोडी की अगर हम बात करें तो बैप स्रिज की स्टोडी सुरू होती है भूमी से जो की फिर से एक डेडलियस मिसन पर जा चुकी है लेकिन लास्ट अग भूमी उस डेडलियस मिसन को किस तरह से कंप्लेट करती है और क्रिमनर्स को किस तरह से पकड़ती है यही सारी चीजे दिखाने की कोशिस की जाएगी इस कंप्लेट बैप स्रिज में बैप स्रिज रिलीज की गई है नेट्फिलिक्स पर और इसे IMDB रेटिंग देती है 10 में से 8.2 की कर दो है। कर दों में से 9.2 की बाहतरी कैसिती है